सो हेलो एवरीवन कैसे हैं आप लोग? मैं हूँ रेनू और आज आप आ गए हैं Gokul Kitchen में। और Gokul Kitchen में जिन्हें भी जिन्हें देखना है ना, ये वाली पाव, ये ये वाली पाव जिन्हें जिन्हें देखनी है, फटाफट से Gokul Kitchen में आ जाइए। और बहुत सारी चीज़ें और जिन्हें सीखनी हो ना मतलब दबाओ और वापस आ जाए। और बहुत सारी चीज़ें जिन्हें और देखनी हो, सीखनी हो ना, फटाफट से Gokul Kitchen में आ जाइए। और आज हम लोग बनाने वाले हैं ये सारी चीज़ भी मिस मत करिए। और वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए जल्दी से बनाना स्टार्ट करते हैं, कहीं देर ना हो जाए और आप बाहर से ना लेके आ जाए, उसके पहले हमें घर में बना लेना है और चाय के साथ गबगब खा जाना है। तो ठीक है, चलिए बाय बाय, मिलते हैं जल्दी। तो चलिए सबसे पहले बनाना स्टार्ट करते हैं। अब मार्केट वाला कोई भी पाव नहीं लाएगा, आप सब घर पे ही बनाएंगे, वो भी गेहूं के आटे से, मैदे से, जिससे आपको अच्छा लगे। तो पहले जितना सामान स्क्रीन पे लिखा हुआ था सबको मिला लीजिएगा, सिर्फ और सिर्फ मैदे या आटे को छोड़ के, ठीक। बढ़िया से हमने मिक्स कर लिया और इन सारी चीज़ों को हमें दस मिनट के लिए रख देना है। जैसे अपना ईस्ट हो गया, दूध हो गया, शुगर हो गया, बटर हो गया, मिक्स करके दस मिनट के लिए साइड में रखेंगे। फिर उसके बाद मैदा या आटा, तो मैंने इसमें आधा मैदा आटा आटा डाला है। पूरा मैदा डाल सकते हैं, पूरा आटा डाल सकते हैं, आपके ऊपर है। और बनेगी बिल्कुल मार्केट स्टाइल। तो अब आपको बाहर से पाव लाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, आप घर पे बनाइए एकदम बढ़िया वाली। और जब आपका मैदा या आटा मिक्स हो जाए उसके बाद ले थपेड़ ले थपेड़ मारिए और एकदम सुंदर चिकना बनाइएगा भैया, क्योंकि अगर ये चिकना नहीं बना तो पाव भी चिकनी नहीं बनेगी। तो अगर आप चाहते हैं कि पाव चिकनी बने, पाव एकदम मतलब चाय के साथ सैंडविच बनाइए, आप bread बनाइए, आप मतलब कुछ भी जो आप खाना चाहते हैं ना, इस bread का, इस पाव का आप बना के खा सकते हैं, इतना बढ़िया बनता है। और घर का बना हुआ ना तो सबसे अच्छी बात यही लगती है कि भैया हमें पता है कि हमने इसको बनाई कैसे, क्या-क्या इसमें डाला है। क्योंकि बाहर वाला पाव लेके आएंगे ना तो सबसे ज़्यादा यही प्रॉब्लम होती है कि भैया इसमें अंडा ना हो, और हम जो घर पे बनाएंगे उसे हमें पता है कि हम पूरा का पूरा eggless बना रहे हैं। और आप कभी भी बनाइए, खाइए, मज़े करिए, इंजॉय करिए, और जैसे मैं स्टेप दिखा रही हूँ वैसे फॉलो ज़रूर करिएगा, ठीक है। हाथ में थोड़ा सा लगा लिया ऑयल, तो रिफाइंड ऑयल लगा रही हूँ। और रिफाइंड ऑयल का फ़ायदा पता है क्या है, आपका bread लंबे टाइम तक, आपका पाव लंबे टाइम तक ना अगर फ्रिज में भी रखेंगे तो भी सॉफ्ट रहेगा। और बटर डालेंगे तो थोड़ा सा हो जाता है, मतलब मतलब टेस्ट बटर देगा और मॉइस्चर हमारा ऑयल देगा, तेल देगा, इसलिए मैं तेल का भी यूज़ कर रही हूँ, ठीक। अब क्या करेंगे, इसे साइड में चालीस मिनट के रखेंगे ताकि एकदम गुस्से के मारे गोलगप्पे जैसा फूल जाए। ये देखिए, दिख रहा है ना, इतना सुंदर चालीस मिनट में फूल गया है। अब इसे हम निकाल लेंगे और मैं इसको हवा पंच मार के बिल्कुल भी नहीं निकाल रही हूँ, डायरेक्ट निकाल रही हूँ। थोड़ा सा प्यार से इसको थपथपा देंगे जैसे मैं दिखा रही हूँ वैसे, ठीक है। ऐसे ऐसे थपकी दे दीजिए इसको। और उसके बाद क्या करना है, ले लीजिए चाकू, नाइफ या फिर अपना स्क्रैपर, अब बढ़िया से कर लीजिए इसको शेप में ऐसे कट, ठीक है। अब फिर आपको क्या करना है, जितना बड़ा चाहिए जितना छोटा चाहिए उस हिसाब से आप बना लीजिए पाव।
भैया pav बनाना बड़ा आसान हो गया, अब ना बिल्कुल बाहर से मत लाना, घर पे बनाना, गबा-गब खाना चाय के साथ, बड़ा pav के साथ, मतलब बड़ा बना के आलू का। बहुत सारे ऑप्शन हैं, आप बनाते रहिए, खाते रहिए और नई नई रेसिपी ना मेरे चैनल पे देखते रहिए। और हर रोज़ कुछ आपको नया बताऊँगी, नया सिखाऊँगी, तो Gokul Kitchen को भैया सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और हाँ, इंस्टा पे फॉलो नहीं किया तो फॉलो भी कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे भी Gokul Kitchen ही आईडी है हमारी, ठीक है। तो ये हमारा जो pav का जो गोल गोल गोला है उसे हम बना के रख देते हैं साइड में, ताकि थोड़ी देर बाद ये और ज़्यादा राइज हो जाए और बढ़िया से हमारी pav जो है ना रेडी हो जाए भाई। तो ये हो गया। और ऐसे करके जो छोटा-छोटा कॉर्नर कॉर्नर का है ना ये वाला लोई, उसको क्या करेंगे, एक साथ मिक्स करेंगे, दो को एक साथ मिक्स करेंगे तो हमारी ये pav की जो डो है, जो गोला है ना, वो हो जाएगा रेडी, ये ऐसे, ठीक। अब क्या करूँगी, फटाफट से स्पीड बढ़ाऊँगी, बढ़िया से सारा pav रेडी कर लूँगी ऐसे चुटकी बजाते ही। अब हमने ले लिया है airfryer का जो फ्रायर होता है वो, और इसमें मैं क्या करने वाली हूँ, थोड़ा सा लगाऊंगी ऑयल और कोई बटर पेपर नहीं लगाना है। फटाफट से आप अपने airfryer में ये डाल दीजिए और 10 मिनट और थोड़ा सा रेस्ट दे दीजिए, ताकि एकदम बढ़िया से ना इसमें और थोड़ी सी मतलब ये फूल जाए। दोबारा वाले जो प्रूफिंग का टाइम होता है वो तो 10 मिनट काफ़ी है, 10 मिनट रख दीजिए, आराम से अच्छे से फूल जाएगा। कपड़े से ढक के रखिएगा, क्लीन रैप से ढक के रखिएगा ताकि हवा अंदर ना जाए, क्योंकि इसमें देखिए चारों तरफ से हवा जाती है, तभी तो हमारा एकदम बढ़िया से ये फ्राई होगा। आप सोचेंगे तेल में फ्राई करना, ना जी ना, तेल में बिल्कुल भी फ्राई नहीं करना, हम इसे airfryer में बनाने वाले हैं। तो ये हमने 160 पर इसको सेट कर लिया। देखिए इस साइड में देखेंगे ना तो आपको सेटिंग का मशीन मिलेगा और साइड में ना आपको टाइम का भी मिलेगा। तो ये देखिए मैंने 160 पे कर दिया और ये साइड पे आपको टाइम का, तो मैं 30 से 35 मिनट इसे लगा दूँगी, ठीक है। 2 मिनट इसमें प्री हीट करूँगी। तो ये हमारा agaro का हमने ले लिया airfryer और इसमें बनाना बड़ा आसान है भैया, तेल वोल नहीं लगता है, हर चीज़ आप फ्राई करके बना सकते हैं। मैं बहुत सारी रेसिपी आपको शेयर करने वाली हूँ, अभी कपकेक और केक भी लेके आने वाली हूँ, ठीक है। और 5 से 7 मिनट के अंदर आप कपकेक बना लेंगे। तो मैंने क्या कि इसमें दूध ना लगाना भूल गई थी, तो ऊपर से मैं कर रही हूँ मिल्क वॉश। तो बढ़िया से अगर आप अंडा खाते होंगे तो एग वॉश करिए, नहीं तो फिर मिल्क वॉश करिए भैया, और डाल दीजिए अपने airfryer में फटाफट से। और ये मैं रेडी कर लूँगी कितने मिनट में, 30 मिनट में। और फटाफट 30 मिनट के पहले हमने इसको ऑफ़ कर दिया था। और ये हमारा बढ़िया वाला गर्मा गर्म मतलब pav हो गया हमारा रेडी। देखिए कितना बढ़िया बनता है यार फटाफट। मैं फ्राई airfryer की बहुत सारी रेसिपी आप लोग के लिए लेके आने वाली और लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जिन्हें परचेज़ करना है कर सकते हैं। और हाँ, मैंने इसमें ना कप और कप नहीं, कप केक और केक की बहुत ही एकदम इंटरेस्टिंग सी रेसिपी लेके आने वाली, जो सिर्फ 5 मिनट में बन के रेडी होगा एकदम। ये हमारा सुपर सॉफ्ट ladi pav हो गया है रेडी, वो भी मिनटों में। तो कैसी लगी वीडियो ज़रूर बताइएगा। और कितनी सॉफ्ट, मैंने इसमें आटा और मैदा दोनों मिक्स किया है, मैंने पहले ही आपको बता दिया है। तो फटाफट से देखिए, बनाइए और गबागब खा जाइए और खिला दीजिए। तो वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा, पसंद आएगी तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और ढेर सारी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए। और हाँ, अभी हमारा कपकेक और केक बाकी है भैया, चलिए मिलते हैं कल की वीडियो में, कुछ नया लेकर आते हैं, कुछ नया दिखाते हैं, ठीक है। चलिए कल मिलते हैं।